दोस्तों, season बदल रहा है। Season बदलने के साथ साथ हम लोग को जो है अपनी बगिया की सेटिंग्स भी चेंज करनी पड़ेगी। अभी जो फूल इतने सुंदर खिल रहे हैं, season जैसे जैसे बदलता रहेगा इनकी रौनक भी ख़त्म होती रहेगी। कैलेडियम जिनके बड़े बड़े पत्ते दिख रहे हैं, आप इनकी केयर करते रहोगे फिर भी ये पीले पड़ कर के सूखने लग जाएंगे। वंडरिंग ड्यू भी जो है इसकी रौनक ख़त्म हो जाएगी। ऐसे सभी प्लांट्स जो हैं अपना असर दिखाते हैं season का। तो हम लोग को जो है season के अकॉर्डिंगली प्लांट्स को भी एडजस्ट करना होता है। देखिए, हर season का एक अपना अनोखा चैलेंज होता है और उसके फ़ायदे भी रहते हैं। लेकिन इन सभी season के साथ विंटर जो है एक ऐसा season होता है जो हमारे लिए बहुत सारे कलर्स और वैरायटी लेकर के आता है और बहुत रौनक रहती है। तो ज़रूरी नहीं है कि आपको सब कुछ ग्रो करना है, लेकिन हाँ, थोड़ा बहुत तो डिफरेंट करना ही है पिछले season से, क्योंकि दोस्तों डिफरेंट करने से ही हमको नए नए एक्सपीरियंस प्राप्त होते हैं। तो देखिए, हम तो कोशिश करेंगे, दिमाग दौड़ाना शुरू कर दिया है और टेरेस गार्डन के धीरे धीरे प्लांट्स भी अलग ढंग से सेट करेंगे। अभी तो ये आपको इस तरीके से दिख रहा है। अभी जहाँ पर देखिए सनलाइट आ रही है, विंटर के समय इस जगह पर सनलाइट नहीं आएगी। जो हमारे परमानेंट flowering plants अभी फूल दे रहे हैं, ये धीरे धीरे डोरमेंसी में चले जाएंगे, तो इनको यहाँ से हटाना होगा और इनकी जगह जो फूल खिल रहा है उनको लगाना होगा। जैसे ये हमारे क्रिसेंथेमम रखे हैं, तब ये दोस्तों सब ऊपर की जगह ले लेंगे। थोड़ा बहुत डिफरेंट करने से फ़ायदा ये रहता है कि हम लोग बहुत सारी नई नई चीज़ें भी सीख लेते हैं, नहीं तो वही पुरानी जो हाल चाल चलते रहते हैं वही करते हैं। तो यहाँ आगे देखिए मेरे एक लालसा लगा था रेड कलर का, वो ख़त्म हो गया है, उसको मैंने हटा दिया और पोर्चुला का पीछे की तरफ कर दिया है। तो जब अकेले ही हमें सारा काम करना है तो धीरे धीरे हम करते रहते हैं। पिछले टाइम जो है मैंने बहुत सारे वीडियोस आपके संग शेयर करे हैं। अच्छा, ये जो रियो प्लांट है आपकी, ये मैं सब गिफ्ट कर दूंगी क्योंकि प्लांट्स बहुत ज़्यादा बगिया में हो गए हैं।
इनको नहीं हटाएंगे तो नए प्लांट्स की जगह कैसे बनेगी, क्योंकि भैया बगिया तो मेरी उतनी बड़ी है और इसमें जो है आने जाने मूवमेंट की भी जगह चाहिए।
ये भी जो है मेरा रेड कलर का चंपा है, इसको भी हम जा रहे हैं पार्क में लगवाने के लिए। बहुत सारे कटिंग्स ग्रो कर लेते हैं। अब देखिए सब कटिंग तो अपने पास रह नहीं सकती है, दिया भी बहुत ज़्यादा है हमने, तो अब मैं सोच रही हूँ कि कटिंग्स वगैरह ग्रो करूँगी, इसकी डिमांड रहेगी उस हिसाब से ग्रो करते रहेंगे। और ये मेरा एक्सोरा देखिए कितना बढ़िया खिल रहा है, काफ़ी दिन से खिल रहा है, मुझे इतना सुंदर लग रहा है कि मुझे ऐसा लगता है कहीं मेरी नज़र ना लग जाए। लेकिन हाँ, अभी ये पूरा अक्टूबर तक फ्लावरिंग करेगा, उसके बाद धीरे धीरे ये भी डोरमेंसी में चला जाएगा। अच्छा, जो प्लांट्स डोरमेंसी में जाने लगते हैं, वैसे तो हम बहुत सारे वीडियोस में बता चुके हैं, तो ज़बरदस्ती उसे बहुत ज़्यादा खाद आद डाल करके उसको वो अपनी एनर्जी मत वेस्ट करिए, प्लांट को भी आराम करने दीजिए।
यहाँ पर ये मेरे पर्स लेन अभी लगे हुए हैं, कुछ को जो है मुझे मैंने हटा दिया है, खाली कर दिए हैं गमले, क्योंकि मुझे जो है अपने टमाटर के पौधे के लिए गमले नहीं मिल रहे थे, तो मैंने कहा गमलों में फ्लावरिंग कम हो रही है उनको हटाते चलते हैं, नहीं तो एक बार में दोस्तों सारे काम नहीं हो पाते हैं। तो ये वाला तो आपकी मैंने ख़रीदे थे सारे प्लांट्स, अभी जो था अगस्त में ख़रीदे थे वही सब लगे हुए हैं।
पिछले रेनी season में हमने यही सारे प्लांट्स अपनी फ्रेंड्स को दे के चले गए थे।
घर में आया था साइकिल में लेकर के, उसी से मैंने ख़रीदे थे ये प्लांट। चलिए थोड़ी सी Harvesting भी कर लेते हैं। अच्छा एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, अब Harvesting भी फटाफट करिएगा। यहाँ पर मेरे सारे एडीनियम रखे हैं, काफ़ी यहाँ पर भी ग्रोथ हो गई है सबकी। और ये बोगनविलिया वाइट कलर का तो बहुत दिन से फूल दे रहा है ये वाला हमारा। तो कुछ इस तरीके से बगिया आती है। ये हमारी लौकी बड़ी हो गई है, मैच्योर हो गई है, तो मैं सोच रही हूँ इसको तोड़ लेते हैं। लौकी भी जो थी मैंने आपकी काफ़ी लेट लगाई थी, जुलाई में पीछे चले गए थे काफ़ी, तब लगाई थी। लेकिन ठीक है, ये तो अभी नवंबर तक चल सकती है, अगर हम प्लांट रखें तो ये चलती रहेगी। तो ये तो मेरे लिए सफिशिएंट हो गई है।
देखिए, अगर आप कोई भी सब्जी ग्रो करोगे, बहुत छोटा कंटेनर लोगे तो उसमें जो है फ्रूटिंग तो होगी, लेकिन बस वही है कि छोटा कंटेनर है तो एक दो फ्रूटिंग के बाद प्लांट ख़राब हो जाएगा और थोड़ा बड़ा कंटेनर रहेगा तो उसमें लंबे समय तक फ्रूटिंग चलती रहती है। और साथ में जो है सनलाइट है, मिट्टी कैसी है, इन सब का भी असर बहुत ज़्यादा रहता है।
यहाँ बैगन भी हैं। बैगन दोस्तों इसका जो वो है, जो बेसिक नेचर है, ये छोटे ही साइज़ का है। इसका मतलब ये बड़ा वाला भरते वाला बैगन नहीं है, ये ऐसे ही छोटे छोटे गोल गोल होते हैं। तो यहाँ पर जो है ये लगे हैं, अभी तो ये काफ़ी छोटे हैं, तो हम लोग तो दो ही हैं तो अभी दो ही तोड़ करके ले जाते हैं, देखते हैं इतने में हमारी सब्ज़ी तो बन जाएगी। तो Harvesting चालू रखिए। इस समय जो है मेन season जब बदलता है तो हम लोग का मेन काम यही होता है कि हम लोग को अपने गार्डन की सफाई का काम सबसे ज़्यादा करना होता है, ताकि जो नए पौधे हम लोग लाएं, नए बीज लाएं तो उसकी प्लानिंग कर सकें कि कहाँ पर क्या लगाना है, कितना लगाना है, ये भी देखना होता है। और ऐसी चीज़ लगाइए जो कि हम यूज़ करते हो। देखा देखी कभी भी gardening में काम मत करा करिए, क्योंकि देखिए क्या होता है ना, हम सबके यहाँ पर सनलाइट की रिक्वायरमेंट अलग-अलग रहती है, हिसाब भी अलग होता है। बहुतों के यहाँ हेल्पर्स मिल जाते हैं। ये नींबू भी हम टच करके देख रहे हैं ये कि सॉफ्ट हुए हैं कि नहीं हुए हैं, क्योंकि बहुत कड़े कड़े हैं, जो थोड़े से सॉफ्ट लगने लगते हैं टच करने में ना, तो मतलब वो रेडी हो जाते हैं। उनको अगर आप रख भी दो दो तीन दिन बाहर तो धीरे धीरे वो पीले पड़ने लगते हैं। अच्छा, नींबू के भी प्लांट पे देखिए इधर की तरफ सनलाइट ज़्यादा पड़ती है तो इधर वाले पीले ज़्यादा होते हैं, जल्दी पीले भी जाते हैं, पक भी जाते हैं। और उस साइड कम पड़ती है तो वहाँ पर
देर से वो होता है। तो देखिए सनलाइट का बहुत ज़्यादा असर होता है बगिया में। तो अब की आप विंटर की प्रिपरेशन करना तो ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखना कि आपके यहाँ कितनी सनलाइट आती, कितने घंटे की आती, उसी हिसाब से वेजिटेबल ग्रो करिएगा। अगर आप वेजिटेबल या flowering plants लगा रहे हो तो, क्योंकि फिर क्या होता है ना, आपको उतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा तो आपको बड़ा ख़राब फील होगा। तो ये जो नींबू का पेड़ है ये मेरे लिए बहुत पर्याप्त है, काफ़ी नींबू हो जाता है। तो इस समय अपनी बगिया में क्या-क्या काम कर लेने चाहिए इस पर हम ऑलरेडी एक वीडियो बना चुके हैं। हमने soil mix पर भी बना दिया है, ये भी बताया है आपको कि जो पुराने गमले की मिट्टी निकल रही है उसको किस तरीके से, दो तरीके बताए हैं रीयूज़ करने के, तो आप उसको देखो और अपनी मिट्टी को बढ़िया बनाओ, रिचार्ज करिए अपने, बहुत सारे काम है, अपनी बगिया को संभालिए। तो जो वीडियोस मैंने बनाए हैं उनका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, ताकि अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो उसको आप देखिए और अपनी बगिया को ठीक करिए, दोबारा से नए season का welcome करिए। मैं जो भी काम करती हूँ दोस्तों वो अपने एक्सपीरियंस के आधार पर आपके संग शेयर करते रहते हैं। हर टाइम देखिए मौका नहीं मिल पाता है, लेकिन जैसे ही मेरे पास टाइम रहता है वीडियो शूट कर लेते हैं।
तो भाई मेरी छोटी सी तो Harvesting हो गई है, ज़रा आप बताइए आपको किस तरीके के वीडियोस अच्छे लगते हैं, vegetables ग्रोइंग के अच्छे लगते हैं कि flowering plants के, या जैसी मैं tips शेयर करती रहती हूँ आपके संग अपने एक्सपीरियंस के आधार पर, वो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
जब मैं पहले टेरेस गार्डन की सेटिंग्स चेंज करती थी तो कई सारे वीडियोस मैंने उसके शूट करे हुए हैं, तो वो भी मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगे, अगर आप देखना चाहते हो तो देख सकते हो। वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताना। थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक के बटन पर हिट करके जाना। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।